क्या आपने कभी अपने जीवन में अचानत बदलाव महसूस किया है कोई ऐसा परिवर्तन जो बिना किसी पूर्व चेतावनी के आ जाता है और आपके जीवन की दिशा को पूरी तरह से बदल देता है क्या आपने कभी सोचा है कि ये बदलाव महस सन्योग है या इसके पीछे कोई दिव्य शक्ति काम कर रही है आज हम बात करेंगे भगवान शिव के उन संकेतों की जो हमारे जीवन में अचानक बदलाव का कारण बनते हैं शिव को विनाश के देवता माना जाता है लेकिन साथ ही वे स्रिजन और पुना निर्मान के भी देवता है जब भगवान शिव हमें संकेत देते हैं तो जीवन में कुछ बड़ा होने वाला होता है आज इस वीडियो में हम इन रहस्य में संकेतों और उनके पीछे की शक्ति के बारे में विस्तार से जानेंगे यह वीडियो अंत तक देखिए क्योंकि इसमें कुछ ऐसे अद्भुत और रहस्य में तथ्य छुपे हैं जिनें जानने के बाद आप अपने जीवन के बदलावों को एक नए द्रिश्टिकोन से देखेंगे भगवान शिव को महाकाल कहा जाता है समय के स्वामी वे केवल विनाश के देवता नहीं बलकी परिवर्तन के भी प्रतीक है जब हमारे जीवन में कुछ बड़ा होने वाला होता है तो भगवान शिव हमें संकेत देते हैं इन संकेतों को पहचानना ही हमारे लिए चुनौती होती है भगवान शिव के संकेत अप्रत्यक्ष होते हैं और अगर हम उन पर ध्यान ना दे तो हम अपने जीवन में महत्वपूर्ण अवसरों को खो सकते हैं चाहे वह कोई नई दिशा हो कोई नया रास्ता हो या फिर पुरानी चीजों का अंग यह सभी शिव के संकेतों का हिस्सा हो सकते हैं चलिए जानते हैं पहला संकेत जीवन में अचानक संकट शिव की परीक्षा अगर आपके जीवन में अचानक से कोई संकट आता है, तो यह भगवान शिव का संकेत हो सकता है शिव हमें सिखाते हैं कि जब हमारे सामने चुनौतियां आती हैं, तब हमें उनसे डरना नहीं चाहिए संकट के समय शिव हमें अपनी आंतरिक शक्ती की पहचान कराते हैं कई बार होता है कि हमारी जिन्दगी अचानक उलजनों में फंस जाती है नौकरी छुट जाना, रिष्टों में तनाव आना या फिर कोई आर्थिक परिशानी यह सब शिव की परीक्षा हो सकती है लेकिन यह परीक्षा हमें मजबूत बनाने के लिए होती है ताकि हम अपनी पूरी क्षमता को पहचान सके जब अर्जुन महाभारत के युद्ध के दौरान भमित हुए तो भगवान कृष्ण ने उन्हें शिव की आराधना करने का निर्देश दिया शिव ने उन्हें आशिरवाद दिया और अर्जुन ने अपनी योग्यता को पहचाना इसी प्रकार जीवन में अचानक आने वाले संकट हमें नए मार्ग दिखा सकते हैं दूसरा संकेत है नए अफसर का आना शिव का वर्दान जब जीवन में अचानक कोई बड़ा अफसर आता है जैसे नई नौकरी का प्रस्ताव, व्यापार में बड़ा मौका या कोई महत्वपूर्ण व्यक्ती से मुलाकात तो इसे भगवान शिव का वर्दान मानना चाहिए शिव हमें ना केवल संकट से बाहर निकालते हैं बल्कि हमारे लिए नए द्वार भी खोलते हैं लेकिन ध्यान रखें, भगवान शिव के दिये हुए अफसरों को पहचानना और सही समय पर उनका उप्योग करना बेहत जरूरी है कई बार हम अफसरों को नकार देते हैं या उन्हें नजर अंदाज कर देते हैं और फिर हमें बाद में पच्टाना पड़ता है एक कहानी के अनुसार, एक बार एक साधारन किसान के जीवन में अचानक से धन की प्राप्ती हुई यहां भगवान शिव का संकेत था जिसने उसके जीवन को पूरी तरह से बदल दिया लेकिन वह किसान केवल धन प्राप्त कर खुश नहीं हुआ बलकि उसने शिव की कृपा से दूसरों की भी मदद की और अपने जीवन में सुख और शांती प्राप्त की तीसरा संकेत है रिष्टों में बदलाव शिव की स्विकृती या अस्विकृती कभी कभी हमारे जीवन में अचानक रिष्टों में बदलाव आ जाता है कुछ पुराने रिष्टे तूट जाते हैं जबकि कुछ नए बनते हैं यहां भी भगवान शिव का एक संकेत हो सकता है, शिव हमें सिखाते हैं कि जीवन में हर चीज का एक समय होता है, जब कोई रिष्टा खत्म होता है तो यहां किसी नए रिष्टे के लिए स्थान खाली कर रहा होता है, रिष्टों में बदलाव शिव की स्विक्रिती या अंकेत हो सकता है वे हमें दिखाते हैं कि कौन से लोग हमारे जीवन में रहने के योग्य हैं और कौन नहीं अगर आपके जीवन में अचानक से कोई रिष्टा खत्म हो जाता है तो यहां सोचिए कि भगवान शिव आपको कुछ नया सिखाने की कोशिश कर रही हैं शिव और म और त्याक का महत्व सिखाया आज जब हमारे जीवन में भी रिष्टों में परिशानी आती है तो यह शिव का संकेत होता है कि हमें सही दिशा में सोचने और निरने लेने की जरूरत है चौथा संकेत है स्वपन और धारणाएं शिव के रहस्य में संदेश भगवान शिव क कई बार हमें स्वपनों के माध्यम से संकेत देते हैं अगर आप बार-बार किसी विशेश स्वपन को देख रहे हैं तो यह शिव का संकेत हो सकता है शिव हमें स्वपनों के जरिये उन चीजों की जानकारी देते हैं जो हमें हमारे वर्तमान जीवन में समझ नहीं आ रही हो कि आपको उस दिशा में ध्यान देने की आवशक्ता है। एक साधक ने बार-बार भगवान शिव का ध्यान करते हुए स्वप्न में एक विशेष पहाण को देखा। बाद में उसे पता चला कि वह स्थान कैलाश परवत था भगवान शिव का निवास यह स्वपन साधक को भगवान शिव के प्रती अपने भक्ती को और भी गहरा करने का संकेत दे रहा था पांचवा संकेत है अंट और पुना निर्मान शिव का अद्वितिय संदेश शिव विनाश के देवता है लेकिन विनाश का मतलब हमेशा नकारातमक नहीं होता कभी कभी जीवन में कुछ चीजों का अंत होना जरूरी होता है ताकि नई शुरुआत हो सके अगर आपके जीवन में अचानक से कुछ खत्म हो रहा है, चाहे वह नौकरी हो, कोई परियोजना हो या कोई पुराना सपना हो, तो यहां भगवान शिव का संकेत हो सकता है कि अब नए निर्मान का समय आ गया है शिव हमें सिखाते हैं कि हर अन्त एक नई शुरुवात का द्वार खोलता है, अगर आपके जीवन में कुछ खत्म हो रहा है, तो इसे भगवान शिव की कृपा समझी, क्योंकि यहां आपको भैतर अफसरों की ओर ले जा रहा है शिव द्वारा त्रिपुरासुर का विनाश हमें सिखाता है कि कैसे पुरानी नकारात्मक चीजों का अन्त होना जरूरी है ताकि नई सकारात्मक चीजों का निर्मान हो सके शिव का यह संदेश हमारे जीवन में भी लागू होता है भगवान शिव के संकेत हमेशा स्पष्ट नहीं होते लेकिन अगर हम उन पर ध्यान दे तो हम अपने जीवन के हर छोटे बड़े बदलाव को समझ सकते हैं चाहे वह संकट हो, नया अवसर, रिष्टों में बदलाव, स्वपने या जीवन में अंत भगवान शिव हमें हर कदम पर दिशा दिखाते हैं उनके संकेतों को समझना और उनका पालन करना ही हमें सफलता, शांती और सुख की ओर ले जाता है छटा संकेत है, अचानक एकांत कीचा, आत्म निरिक्षन का संकेत अगर आपको अचानक एकांत में रहने की इच्छा होती है और जीवन के शोशराबे से दूर जाने का मन करता है तो यह भगवान शिव का संकेत हो सकता है कि आपको आत्म निरिक्षन की आवशकता है शिव, जो कैलाश पर्वत पर ध्यान लगाते हैं, हमें सिखाते हैं कि कभी-कभी मौन और एकांत में ही हमारे उत्तर छिपे होते हैं जब हम अपने भीतर जाकते हैं, तो हमें अपनी आंतरिक शक्तियों और कमजोरियों का पता चलता है यह एकांत आपको अपने जीवन की दिशा और उद्देश्य को समझने का अवसर देता है साधत जब हिमालय की ओर ध्यान करने जाता है, तो वह भगवान शिव की शक्ति का आवान करता है एकांत में ध्यान लगाना आपको शिव की कृपा के निकट ले जाता है सात्वा संकेत है, अचानक मृत्यू का सामना, जीवन की क्षण भंगुरता का संकेत जीवन में अचानक किसी करीबी की मृत्यू का अनुभव हमें गहरे तक प्रभावित करता है यह घटना भगवान शिव का संकेत हो सकती है कि हमें जीवन की क्षण भंगुरता को समझने की जरूरत है शिव जो महादेव हैं हमें याद दिलाते हैं कि मृत्यू जीवन का एक अभिन्य हिस्सा है और इसके बाद ही पुनर्जन या आध्यात्मिक यात्रा शुरू होती है हमें आशा है कि यह जानकारी आपको पसंद आई होगी अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें इसी के साथ यदि आपके कुछ सवाल उत्पन्न होते हैं तो आप हमें कमेंट में लिख सकते हैं और कमेंट में ओम नमा शिवाय भी लिखें